Hello friends, welcome back to channel. आज हम करने वाले हैं COMPARISON इन दो डुओपॉड्स के बीच में। एक है Duopods E N C F seventy और दूसरा है Duopods E N C A five fifty. तो चलो करते हैं COMPARISON इन दो डुओपॉड्स के बीच में। इन दोनों में डिफरेंस क्या है वो मैं अभी आपको बताने वाला हूं। तो लेट्स स्टार्ट COMPARISON, करते हैं COMPARISON जल्दी, लेट्स गो। तो ये है वो डुओपॉड्स आपके सामने देख रहे हो। एक है Duopods E N C F seventy, एक है Duopods E N C F fifty. देखने में दोनों के दोनों सेम टू सेम है। आप सामने देखोगे बॉक्स का डिजाइन भी सेम है, प्रोडक्ट भी सेम है, खाली कलर डिफरेंस है। यहीं देखोगे E N C five fifty नीचे, बाकी सारे कंटेंट सेम है। डुओ ट्रूली वायरलेस ईयरफोन दोनों में सेम दिया हुआ है। यहाँ दिया हुआ है deep powerful bass made in India और एनवायरमेंटल नॉइस कैंसिलेशन के साथ आते हैं। इस तरफ आओगे, यहाँ देखोगे यहाँ लिखा है पुश द लिमिट, और दूसरी तरफ आओगे इस तरफ दिया हुआ है engineered and made in India. Back side में आओगे तो बैक साइड में आप देखोगे जब प्रोडक्ट को, तो आपको दोनों प्रोडक्ट आपको लगेगा कि दोनों एक ही प्रोडक्ट है, खाली अगर नाम मैंने इसको अगर हाइड कर दिए। कंटेंट देखोगे दोनों सेम टू सेम है, डिजाइन देखोगे दोनों सेम टू सेम है, लेकिन इनमें सिर्फ एक डिफरेंस है, वो मैं आपको अभी प्रोडक्ट रिव्यू के टाइम और COMPARISON के टाइम पे मैं आपको बताने वाला हूं। इस तरफ आओगे यहाँ देखोगे दोनों में सेम टू सेम कंटेंट है, कुछ भी डिफरेंस नहीं है। आईपी रेटिंग एक्स फोर के साथ में आते हैं, एच डी स्टीरियो है, कॉर्ड कॉर माइक दिया हुआ है, नॉइस कैंसिलेशन के साथ आता है, वैसा active noise cancellation, environmental noise cancellation. बाकी टच पैनल सब सम है, एक साल की वारंटी के साथ है और ऐसा कुछ है नहीं, बल्कि सेम टू सेम प्रोडक्ट है। और मैं बता देता हूँ आपको ये दो प्रोडक्ट कौन कौन से हैं। वो है पहले ये है E N C F seventy और दूसरा है E N C A five fifty. अभी आप प्रोडक्ट को देखोगे दोनों प्रोडक्ट सेम टू सेम है। यहाँ देखोगे दोनों के डिज़ाइन भी सेम है, कोई ज़्यादा डिफरेंस नहीं। उसी तरह चार इंडिकेशन लाइट्स नीचे दी हुई है, बैटरी ये शो कर देगा कि इस कैप्सूल की बैटरी का कितना चार्ज बचा हुआ है। नीचे की तरफ आओगे, नीचे की तरफ दोनों में same to same C type charging port दिया हुआ है। बैक साइड में जो इंजन देखोगे सेम, कुछ भी डिफरेंस नहीं है। जैसे मैं इन्हें ओपन करता हूँ, ओपन करते ही दोनों का जो अंदर बकेट है वो भी एज इट इज़ है, जो ऊपर का ढक्कन है और जो अंदर के जो पॉट्स दिए हुए हैं वो भी सेम टू सेम है। मैं फिलहाल इसे निकाल के बता देता हूँ आपको। इसे मैं करता हूँ साइड में। बात करते हैं इन पॉट्स की। ये मैंने इन पॉट्स को बाहर निकाल देता हूँ मैं, इन देखो चारों के चारों को तो साइड बाय साइड रख के COMPARISON में देख लेते हैं कैसा है। ये देखिए कोई भी डिफरेंस नहीं है, सेम साइज है, सेम डिजाइन है, सिर्फ आपको यहाँ सिर्फ कलर डिफरेंस लगेगा और इसमें कुछ ज़्यादा डिफरेंस है नहीं, खाली एक ही चीज़ का डिफरेंस है, वो अभी मैं आपको थोड़ी देर में बता दूंगा। थोड़ा सस्पेंस सस्पेंस खेलना तो मेरा भी हक बनता है। तो अब बात करता हूं मैं F70 के बारे में और डुओपॉड्स E N C five fifty के बारे में। देखा जाए तो दोनों में ही आप देखोगे कि एनवायरमेंटल नॉइस कैंसिलेशन दोनों के अंदर ही है। दोनों का जो बैटरी बैकअप है वो 50 आवर्स का है। आपको बता देता हूं हर एक के अंदर, जैसे कि एक ये पॉड एक ये पॉड, इसका कंबाइन आप देखोगे 40 एम एच इसमें बैटरी है, 40 एम एच की बैटरी इसके अंदर है, 500 एम एच की बैटरी इस कैप्सूल के अंदर है। सेम टू सेम आप देखोगे इसके अंदर भी 40 A M H, 40 A M H और 500 ए एम एच की बैटरी इस कैप्सूल के अंदर दी हुई है। बात करता हूँ ब्लूटूथ कनेक्टिविटी की। ब्लूटूथ कनेक्टिविटी के हिसाब से बता दूं दोनों में 5.1, जिसका रेंज लगभग, अ, 10 मीटर बोले तो 30 फीट से 30 फीट के आसपास है। और दूसरी बात इसमें बताता हूँ, इसमें जो ऑडियो का ड्रा-, जिसमें जो ड्राइवर यूज़ किया हुआ है, जो F70 है, F70 के अंदर जो ड्राइवर है इसमें 13 एम एम का ड्राइवर इन्होंने यूज़ किया हुआ है, और जो A550 इसके अंदर 12 एम एम का ड्राइवर है। बस सिर्फ इतना ही डिफरेंस है और ज़्यादा कोई डिफरेंस नहीं है। लेकिन जब आप साउंड क्वालिटी चेक करोगे दोनों में आपको हल्का सा कुछ फील हुआ तो हुआ, नहीं तो आपको पता भी नहीं चलेगा कि किसमें 13 एम एम का है किसमें 12 एम एम का है। बाकी कोई डिफरेंस है नहीं इस प्रोडक्ट के अंदर। ये है ये प्रोडक्ट की स्पेसिफिकेशन और कुछ है नहीं। बस मेरे को खाली इतना ही बताना था इन दोनों के COMPARISON के बारे में कि ये दोनों प्रोडक्ट के में मिवी ने सिर्फ क्या डिफरेंस दिया हुआ है उसी बारे में बताना। ओनली ड्राइवर डिफरेंस है और कुछ नहीं है, बाकी सारा सेम टू सेम है। साउंड क्वालिटी देखिए, इसकी वॉइस क्वालिटी देखिए। आप मेरे इसके इंडिविजुअल वीडियो मैंने डाले हुए हैं, ऊपर आई बटन में आपको मिल जाएंगे दोनों के दोनों, वहां जाके आप इसकी साउंड और वॉइस क्वालिटी चेक कर सकते हो। तो ये दोनों प्रोडक्ट का COMPARISON जो है वो मैंने अभी आपको बता दिया। वीडियो, वीडियो ज़्यादा मैंने लंबा बनाया नहीं, क्योंकि ज़्यादा लंबा बनाने के लिए कुछ था नहीं इस वीडियो के अंदर, सिर्फ COMPARISON था, ये बताना था दोनों प्रोडक्ट में डिफरेंस क्या है, क्योंकि मुझे बहुत सारी रिक्वेस्ट आ रही थी, ये पूछ रहे थे कि ये दोनों प्रोडक्ट में डिफरेंस क्या है, ये दोनों सेम टू सेम दिख रहे हैं, स्पेसिफिकेशन सेम है, तो डिफरेंस क्या है। डिफरेंस सिर्फ इसमें इसके ऑडियो ड्राइवर का है और कोई डिफरेंस नहीं है। तो आशा करता हूँ वीडियो आपको पसंद आएगा। पसंद आया तो आप जानते हैं आपको क्या करना है, हिट द लाइक बटन और सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। तो जल्द मिलता हूँ आपको ऐसे कोई इन्फॉर्मेटिव वीडियो में, तब तक take care, bye bye, bye bye, bye.